नमस्कार दोस्तों श्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके पने यूटूब के नाड़ टेक्निकल जोग ज्यान में तो फ्रेंच 5 अक्टूबर को डी एफ सीचेल की सभी पोस्टों की आंसर की है वो जारी कर दीगी है और दोस्तों आंसर की आने के बाद में आपका जो अगला काम है वो है दोस्तों अबजेक्शन सब्मिट करने का तो आपको किसी भी क्यूशन के अंदर आपको doubt है, आपको लग रहा है कि आपका ही क्यूशन है वो सही है और department की जो answer किया है उसके अंदर mistake है या फिर उसके अंदर एक से ज्यादा answer है वो right हो रहे है या फिर दियेगे विकलब मैंसे कोई भी विकलब है वो उसका सही नहीं है और कौन-कौन से दोस्त है किस टाइप के जो विदार्ट या उनको objects वो submit करना चाहिए तो इन सबी चीजों के बार में आपको अच्छी तरीके से बताने वाला हूँ तो front सबसे पहले आपको इस वीडियो को description में लिंक मिलेगी जिस लिंक पे आपके कलिक करोगे तो आपके सामने यही screen open हो जाएगी जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है तो front सबसे पहले आपको user ID और उसका password डाल करके login करना होगा तो आप कहोगी sir हमारे पास में user ID और password हमारे पास में अभी है यही नहीं तो front जिस time आपने application form submit किया था उस time आपको एक mail प्राप्त होगा था उसके अंदर आपको user ID और password मिले थे details दिखेगी उसके बाद में candidates response दिखेगा और उसके बाद में objection का form दिखाई देगा तो आपको दोस्तों सबसे पहले करना क्या होगा candidates response के option पे click करना होगा उसके बाद है कि यहाँ पे download your question paper click here to generate it ठीक है तो click here के option पे आप जैसे click करोगी तो आपका जो paper है वो आपके सामने open हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे दोस्तों आप जगद देखोगे तो यहाँ पे question ID दे रहे किया तो इसको ध्यान में रखना है जब आप response सब्मिट करोगे तो question ID के जरूर पड़ेगी उसके बाद जो आपने यहाँ पे answer दे रखा होगा उसका option आपको यहाँ पे दिखाई देगा भी आपने किस answer को choose किया है और यहाँ पे जो green दिखाई दे रहा होगा यह department की तरफ से गोशित किया गया right answer होता है दोस्तों तो यहाँ से सबसे पहसे आपको check कर लेना है भी कौन सा question है जिसके अंदर आपको problem लग रही है तो उस type की question की question idea वो एक बार आपको copy के अंदर notebook के अंदर आपको note कर लेना है उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे आ आ जाना है यहाँ पे आने के बाद में objection form का option दिखाई की रहे इस पे आपको click करना होगा तो select एसके option का option दिखाई देगा उसके साबने आपको plus का option दिखाई दे तो plus के option के आपको click कर लेकुंघार जित्ञे ढलोगे डेट है, ऌ sid बगर आपको कौन से हो, यहां से आपको eq country आईडिये हैं, उसको नेचर ऑब अब्जेक्स ना, यानि कि किस परकार का आपको यहां से आप अब्जेक्शन लगाना यानि कि and लिखाईस इत्म याफिर उसका और इन्हों ने गल्ब देने रहे 선 सकते हो उसके बाद remark option दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि दोस्तों जो आपके हिसाब से right answer क्या है वो आपको यहाँ पर mention करना है उसके बाद में according to यानि कि कौन सी आप उस question का answer आपको दिखाई दे रहा है तो वो चीज़ उसकी photo ले लेनी है उसके बाद में click here to upload के option पर क्लिक करके आपको upload कर देना है यहाँ पे आपको submit का option दिखाई दे रहा है तो यहाँ से आप उस question को submit कर सकते हो और किस टाइप के विदार्थियों को यहाँ पे objection है वो submit करना चाहिए तो देखिए दोस्तों आपको किसी भी person के answer के अंदर doubt है department के question पे आपको doubt है उसके बाद आपके पास में कोई AC book है जिसके अंदर आपने जो answer दिया उस type का answer उस book के अंदर है तो इस परकार के person का आपको objection है वो जरूर submit करना चाहिए जितने भी question हो यहाँ पे आप answer objection हो submit कर सकते हो कोई विशू लग नहीं है बिल्कुल free में यहाँ पे आपको objection हो यहाँ पे डाल सकते हो ठीक है इस हिसाब से आपको objection डाल सकते हो तो मेरे हिसाब से